हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसे cheesecake की रेसिपी लेके आई हूँ जो बनाना बहुत आसान है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बनेगा। अक्सर क्या होता है, हम cheesecake मार्केट्स में खाते हैं, दो सौ ढाई सौ रुपये के होते हैं, टेस्टी तो बहुत होते हैं पर महंगे भी बहुत होते हैं। पर अगर आज आप मेरी रेसिपी देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि बनाना कितना आसान है। तो यूजुअली जो हम चीज़ केक्स बनाते हैं वो बनाते हैं हम अपना व्हिपिंग क्रीम या cheese क्रीम से। पर आज मैं आपको जो हम सबके पास अवेलेबल होती है, यूजुअली व्हिपिंग क्रीम हर जगह अवेलेबल नहीं होती है, तो आज मैं आपको अमूल की freshcream से ये cheesecake बनाना सिखाऊंगी। बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा, बहुत आसान रेसिपी है। आप ये बर्थडेज़ में बना सकते हैं, घर में डेजर्ट की तरह बना सकते हैं। बहुत जल्दी बन के तैयार होगा, मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट आपको बनाने में लगेगी ये। और बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा, बहुत क्रीमी होगा, बहुत बटरी होगा, मुंह में एकदम से घुल जाने वाला ये बनेगा। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, और अगर आप जब वीडियो देखेंगे ना तो आप बाहर का cheesecake भूल जाएंगे और हमेशा घर में बना के खाएंगे, क्योंकि इतनी आसान रेसिपी है। और ओवरऑल ये मैं आपको सौ रुपये के अंदर पूरा cheesecake बना के दूंगी जिसमें कम से कम चार पीसेस बनते हैं। तो चलिए, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Sunita Sharma पे। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस पे हम अच्छी अच्छी कुकिंग वीडियोस डालते हैं, रोज़ न्यू न्यू रेसिपी शेयर करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इस cheesecake को बनाने के लिए हमने यहाँ पे freshcream का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आज मैं freshcream से बनाना सिखाऊंगी। तो देखिए, अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, तो इसलिए जो मैंने बाउल है और जो अपना विस्कर है इसको फ्रीज़र में रखा था, और अपनी क्रीम को भी आधे से दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रखा था। और फ्रीज़र में रखने के बाद इसको हम ठंडी जगह पे रख के बनाएंगे। अगर आपके घर में एसी है तो आप एसी चला के बनाइएगा ताकि रूम एकदम से ठंडा रहे, वरना आप नीचे एक बर्फ़ का बाउल रखिएगा ताकि जो हमारी व्हिपिंग क्रीम है इसको एकदम ठंडा माहौल, ठंडक चाहिए होती है। तो इसीलिए अगर आपके घर में ठंडक नहीं है या आप गर्मी में बनाने वाले हैं इसे, तो नीचे एक आप आइस का बॉल रखिएगा। और ये देखिए, अब हमारी जो क्रीम थी हमने इसको उल्टा करके काटा है और जो एक्स्ट्रा पानी था इसका वो हमने सारा निकाल दिया है। अब इसमें सिर्फ हमारे पास हार्ड क्रीम क्रीम बचा हुआ है। तो ये देखिए, बस इस क्रीम को हम अपने एक बाउल में निकाल लेंगे और इसे विस्क करना स्टार्ट करेंगे। तो हम इसे कम से कम दस मिनट तक अच्छे से विस्क करेंगे जब तक इसमें सॉफ्ट पीक बनने स्टार्ट ना हो जाए। अगर आप व्हिपिंग क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका भी सेम प्रोसीजर होता है, उसे भी आपको इसी तरीके से रखना होता है। आप उसे जब मार्केट से लेकर आते हैं तो बिल्कुल वो आपको एक बर्फ़ की फॉर्म में मिलता है। तो आप उसको फ्रीज़र में अगर पहले से ला रखा है तो फ्रीज़र से आप बनाने से पहले दो घंटे निकाल दीजिए ताकि वो लिक्विड फॉर्म में आ जाए।
तो बस उसको भी अगर आप व्हिपिंग क्रीम से बनाएं तो सेम प्रोसीजर करना है, उसे भी हमें विस्क करना है। तो अभी आप देखिए, हर किसी के पास, हमारे पास मशीन वाला विस्कर नहीं होता है, इलेक्ट्रॉनिक विस्कर नहीं होता है, पर अगर आपके पास है तो आपको बस पाँच मिनट उससे विस्क करना है। और अगर आप हाथ से कर रहे हैं तो दस मिनट तक, दस मिनट में इसमें अच्छे से सॉफ्ट पीक्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये देखिए इसका टेक्सचर कितना बदलना शुरू हो चुका है, कैसे एकदम हमारा जो व्हिप क्रीम होता है उसके फॉर्म में आना तैयार हो चुका है। बस इसमें अब हम डालेंगे शुगर। तो यहाँ पे हमने थ्री टेबल स्पून शुगर लिया है, आइसिंग शुगर। तो जो आइसिंग शुगर होता है वो हमारा नॉर्मल शुगर से थोड़ा सा कम होता है, तो आप भी चीनी पीस के ही लीजिएगा। अगर आपके पास आइसिंग शुगर नहीं है तो आप घर में चीनी पीस लीजिएगा, वरना आप मार्केट से भी ख़रीद सकते हैं। हमने नॉर्मल शुगर इसलिए इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि इसको थोड़ा ठंडा माहौल चाहिए होता है। अगर आप नॉर्मल शुगर डालेंगे तो उसमें आपको ज़्यादा विस्क करना पड़ेगा ताकि शुगर अच्छे से घुल जाए, तो इसीलिए हम यहाँ पाउडर शुगर का इस्तेमाल करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए हमारी शुगर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। और अगर आप व्हिपिंग क्रीम से बना रहे हैं तो व्हिपिंग क्रीम में most of the time sugar already added होता है, तो उसमें हम शुगर ऐड नहीं करेंगे। और बस अब इसमें हम डालेंगे अपना कॉफ़ी पाउडर। तो ये इसका मेन इंग्रेडिएंट है, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाने वाला है। तो ये हमने दो रुपये वाला जो हमारा कॉफ़ी पाउडर का सैशे आता है वो इस्तेमाल किया है इसमें हमने। और साथ में हम इसमें डालेंगे कोको पाउडर। तो यहाँ पे हमने one and half tablespoon cocoa powder का इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए बहुत ही ये चॉकलेटी और एक कॉफ़ी का हिंट आएगा जो बहुत इसको एक अच्छा टेस्ट देने वाला है। तो बस इसको भी अब हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो विस्कर से मिक्स कर सकते हैं, वरना इसे आप चम्मच की मदद से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। तो बस इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि हमारा चॉकलेट और कॉफ़ी है, चॉकलेट पाउडर, चोको पाउडर, वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो ये देखिए जैसे आप इसको मिक्स करेंगे इसका एक अच्छा सा चॉकलेटी ब्राउन कलर बनता जाएगा। तो बस इसे हमें जब तक मिक्स करना है जब तक हमारा वाइट क्रीम बिल्कुल अच्छे से ब्राउन में चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारा क्रीम मिक्स हो रहा है। बस हमारा इंग्रेडिएंट्स तैयार है। बस अब हमें दो मिनट का काम और बचा है और हमारा मार्केट जैसा बिल्कुल कैफ़े जैसा cheesecake बन के तैयार होने वाला है। तो ये देखिए अच्छे से हमारा चॉकलेट कोको पाउडर और हमारा कॉफ़ी पाउडर अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। इसके लिए हमने यहाँ ली है बिस्किट। आप कोई से भी बिस्किट इस्तेमाल कर सकते हैं, पार्ले जी, मारी लाइट, कोई सा भी जो भी आपको बिस्किट अवेलेबल हो, और उसे एक किसी भी डीप डिश में हमें लगाना है। तो हम एक लेयर बनाएंगे। शेप आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास राउंड था तो मैंने राउंड लिया है। आप स्क्वायर, आपका जो भी शेप का बर्तन अवेलेबल हो उसे ले लीजिए, बस वो थोड़ा सा डीप होना चाहिए।
तो बस इसका हम अच्छे से एक लेयर बनाएंगे। इस लेयर को हमें ऐसे बनाना है, अगर आपको बिस्कुट तोड़ना पड़े तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा तोड़ लीजिए, पर हमें बस बिल्कुल बॉटम में एक अच्छा सा लेयर बना देना है ताकि पूरा बॉटम हमारे बिस्किट से अच्छे से कवर हो जाए। तो देखिए जिस तरीके से हम बना रहे हैं, हमने देखिए ऑलमोस्ट पूरा बॉटम अच्छे से कवर हो चुका है। बिस्कुट कहीं कहीं हमने तोड़ के डाला है। और इस पर अब हम अपने जो हमने व्हिपिंग क्रीम, चॉकलेट और उसका वो बनाया था उसको हम अच्छे से फैला देंगे। तो ये देखिए एक मोटा सा लेयर बनाना है, इसे हमें अच्छे आराम हल्के हाथ से अच्छे से इसमें स्प्रेड करना है और एक लेयर बना देना है। तो इसको हम इसी तरीके से एक अच्छा सा लेयर बनाएंगे। हो सके कोशिश कीजिएगा कि लेयर्स चारों तरफ से इक्वल हो, ताकि जब हमारा cake बन के तैयार हो, हमारी पेस्ट्री बन के तैयार हो, तो एकदम इक्वल और एकदम सेम साइज़ की बने चारों तरफ से। तो ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे और कितने सॉफ्ट हाथ से आराम से हो रहा है, कितना स्मूथ हमारा ये बनके तैयार हुआ है। अगर आप किसी को दिखाएंगे तो बोल नहीं सकता कि हमने ये अमूल freshcream से बनाया है। लोग अक्सर ऐसी डिशेस नहीं बनाते हैं क्योंकि हम उनके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं होता है, व्हिपिंग क्रीम अवेलेबल नहीं होता। तो ये देखिए हमने अमूल freshcream से ही कितना अच्छा क्रीम बना के तैयार किया है। आप जब इसे खाएंगे ना तो आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा कि मार्केट वाला व्हिपिंग क्रीम ही आप इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये देखिए सेम हमने सेकेंड लेयर बनाया और उस पर भी हमने एक मोटा सा लेयर बना देना है। तो देखिए हमें इसमें सारा अपना व्हिपिंग क्रीम इस्तेमाल कर लेना है जो हमने क्रीम बनाया था, और उसको अच्छे से फैला देंगे। अब ये देखिए मैंने थोड़ा सा वाइट जब हमने कोको पाउडर डालने से पहले से बचा के रख लिया था। आप चाहे तो ऐसे भी इसे फ्रीज़ कर सकते हैं, वरना ये देखिए एक मैं आपको डिज़ाइन दिखा रही हूँ। ऐसे छोटे छोटे हम इस पर ड्रॉप डालेंगे अपने cake पे, इससे एकदम बहुत सुंदर सा बन जाता है और बहुत आसान सा डिज़ाइन होता है ये। तो देखिए ऐसे छोटे छोटे ड्रॉप्स डालेंगे इसके ऊपर और किसी स्टिक या टूथपिक की मदद से बस इन ड्रॉप्स को हमें अच्छे से फैला देना है। देखिए हमने अब ड्रॉप्स डाल दिया। अब हम किसी टूथपिक की मदद से इसमें ऐसे बस लाइनें मार देनी है और इसे अब हम कम से कम छः घंटे के लिए फ्रिज के अंदर रखेंगे। इसे हमें फ्रीज़र में नहीं रखना, नॉर्मल फ्रिज में रखना है, बस फ्रिज ऑन रहना चाहिए। उतने में ही हमारा cake अच्छे से सेट हो जाएगा और बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कितने आसान सी चीज़ से हमारी कितनी अच्छी ये डिज़ाइन बन के तैयार हो चुका है। और ये देखिए अब छः घंटे बाद हमने इसे फ्रिज से निकाला है। बस इसे आप चाहे तो आप स्पैचुला की मदद से वरना नाइफ़ की मदद से अच्छे से काट सकते हैं। तो देखिए आप कोई भी शेप काटिए, स्क्वायर, ट्रायंगल, हम इसे बिल्कुल पेस्ट्री की शेप में काट रहे हैं। तो ये देखिए इसे चाकू की मदद से अच्छे से काट लेंगे। हमें ध्यान रखना है कि नीचे से अच्छे से कटे ताकि जब हम इसको निकालें तो एक अच्छे तरीके से निकले।
और ये हमारा cheesecake बनके तैयार हो चुका है। अगर आप इसका टोटल निकालेंगे तो इसमें सौ रुपये का भी खर्चा नहीं हुआ है और हमारा पूरा cheesecake सौ रुपये से कम की लागत में बनके तैयार हो चुका है। तो अब मार्केट में छोड़िए, घर में बनाइए। कितना आसान रेसिपी था, कितना आसानी से बनके तैयार हुआ है, कितने अच्छे से इसके लेयर्स आए हैं, ये देखिए। तो बस आपकी बारी बर्थडे पे आप अपना नॉर्मल cake छोड़िए, अगर क्योंकि नॉर्मल हमें बेकिंग करना होता है, फिर आइसिंग करना होता है, उससे बढ़िया आप ये फटाफट झटपट वाला cheesecake बनाइए, एकदम मुंह में घुल जाने वाला ये बन के तैयार होगा। बहुत आसान है, आप किसी को बर्थडे पे गिफ्ट भी कर सकते हैं, उनके लिए प्रेजेंट की तरह बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारा मुंह में घुलने वाला cheesecake बन के तैयार है। एक बार खाएंगे आप ज़रूर दोबारा बनाएंगे, तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मुझे, क्योंकि मुझे पक्का पसंद है, आपको बहुत पसंद आने वाला है, बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है ये। तो बस आपको एक बार बनाना है और वीडियो में मुझे कमेंट में मुझे बताना है कैसा बना है ये आपका। तो बस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और लोग भी आपके जैसा बना सकें, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.